प्रधान मद्री प्राण जबाए है यह शायद अब भूल गए होंगे लेकिन हम नहीं भूले पांच जुलाई 2005 आयोध्या में श्री राम जन्मभूमी ब्लास्ट 29 ओक्तोबर 2005 दिल्ली में तीन सीरियल ग्लास्ट 62 लोगों की मृत्यूद साथ मार्श 2006 बना रस्ट संकट मोचन मंदर में ब्लास्ट 28 लोगों की मृत्यूद ग्यारा जुलाई 2006 मुंबै की लोकल ट्रेन सीरियल ब्लास्ट 209 लोगों की मृत्यूद 25 अगस्ट 2007 ब्लास्ट 42 लोगों की मृत्यूद 13 मैं 2008 बोल जैपुर का सीरियल ब्लास्ट 63 लोगों की मृत्यूद 25 जुलाई 2008 बेंगलोर में नो सीरियल ब्लास्ट 26 जुलाई 2008 अमदाबाद में 21 सीरियल ब्लास्ट 56 लोगों की मृत्यूद 13 सितंबर 2008 बिल्ली में पाच सीरियल ब्लास्ट 30 लोगों की मृत्यूद 30 अक्टूबर 2008 गोगहाटी में 18 सीरियल ब्लास्ट 77 लोगों की मृत्यूद 26 नवेंबर दुर्दान मुंबई हमला जिसमें दस आतंकियों ने चार दिन तक मुंबई को बंड़ों बनाकर रख दिया था और और 164 लोगों की मृत्यूद 13 फर्वरी 2010 पूने की जर्मन बेकरी में ब्लास्ट 17 लोगों की मृत्यूद 21 फर्वरी 2013 खेटरबाद ब्लास्ट 16 लोगों की मृत्यूद इसका अलावा भी देश के उतर पुर्वी राज्यों में हमले हो चुके हैं जिसका दिक्रा यहां नहीं किया गया और यह सब सीमा पार से आये हुए उस तुच्छे से मुल्ख पाकिस्तान के आततवादी अपने यहां के सयोग योगन मदद से कर जाते थे सर हम आपके तरफ आशा भरी निगाओं से देखते थे कि शायद आप कुछ कार्यवाही करेंगे देश में इस ब्लास्ट का सिलसिला अब थमेगा निर्दोशों की जार जानी रुटेगी सर अब यूपी ए अब कॉंग्रेस के नहीं थे अब हम सभी भारत आश्यों के प्रधार मंत्री थे लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं सर क्यूंकि आप किसी भी हमले को रोप पाने में सदाइब और समच रहे आइब हर एक हमले के बाद फिर निर्दोशों की अब समझ मरते देखां भारत आश्यों को बहुत गुस्ता अता था हम सोथते थे कि सरकार अपको करा आश्यों लेगी लेकिन आप डोजियर पे डोजियर भेच कर हम भारत पासियों को घुम्रा कर देते थे सर्ज और फिर व्लास फिर देख में बेगुनाओं की अज समझ मोते शायद आप की सर्कार में आप नागरिक की जान की कोई कीमत नहीं थी सर्ज जो अपने कभी कड़े कदम नहीं उठाई दो हजार चौदा में हमें हमारा एक नया नेत्रू करता मिला जिसने हमें हमारी ताकत का एहसास कराया उस लरेज रदा मोतरदास मोधी की सरकार ने आते ही उन आतंक वादियों और उनके स्कीपर सेंस की कवर तोड़ के रख दी थी ये तो आप भी अच्छी तरह से जाते हैं कि दो हजार चौदा से अब तक देश के अंदर किसी सार्वा जनित्स्थान पर किसी आम नागरिकों निशाना बनाने की हिम्मत कोई आतंक वादि संघटन नहीं कर पाया जिन सीमा के पार क्या दब वादियों को आप डोजिया पे डोजिया भेज़ा करते थे उसना रेंगर भाई ने सीमा पार डोजिया भेज़ा बन्त कर सीधा सेंवा भेजना शुरू किया उरी के हमले के बाद पुलवामा के बाद हमारी सर्जिकल और एश्ट्राइट से पूरी दुन्या ने हमारी ताकत देखी अब आता है वर्तमान चिन के मुद्धे पर ये तो आपके पुर्ववर्ती कॉंग्रेप सरकारों की महलबानी है जो आपने 1962 के बाद से सीमा ओ को यू भी छोड़ रखा था उस नरेंद्रा भाई ने सीमा को की सुरक्षाशू निश्यत करने वहां रण नीतिक पुल और हाईवे बनाए आपकी सरकार ने 31,000 स्क्वेर किलो मीटर की जमी जिन को देकर बिना पयुद्ध आधा कश्मीर पाकिस्तान को परोसकर आपके जिन पुर्वर्व नेजा उन्हे कुंत को भारा स्रक्ता से नवाजा है उनकी अगली पीडी होने के नाते सीमा विवात पर आपके मूँ से ये सारी बाते शोभा नहीं देदी सर्व जाई हिंद जाई भाराव और हां मेरे इसावास को हर एक हिंदुस्कानी तक पोचाट ताखी उन्हें पता चले की अगला किसे देना है